अभी देखा जाए तो Android 13 का अपडेट आपको सभी phones के अंदर देखने को मिला भी नहीं है, लेकिन गूगल ने यहाँ पे Android 14 का Developer Preview ऑलरेडी यहाँ पर निकाल दिया। देखा जाए तो Developer Preview का मतलब यहाँ पर रहता है कि डेवलपर्स के लिए ये लोग Android 14 को उन्होंने अर्ली रिलीज किया है, जहाँ पे कुछ नए फीचर, कुछ नए एपीआईज को इंट्रोड्यूस किया है, ताकि जब mobile फोन तक Android 14 पहुंचे तब तक जो mobile एप्लीकेशन के डेवलपर्स है उनके पास Android 14 के कंपेटेबल अपनी ऐप्स ऑलरेडी रेडी हो। ये बेसिक डिफरेंस रहता है। लेकिन इससे रिलेटेड हमें कुछ चीजें भी पता चल गई है जो आपको Android 14 के अंदर देखने को मिल सकती है। सबसे पहले तो कोड नेम, इसका नाम रखा गया अपसाइड डाउन केक। दोस्तों ये देखा तो Android 14 का कोड नेम होगा। इसके साथ ही देखा जाए तो कुछ प्राइवेसी फीचर्स के अंदर भी नई चीजें डाली गई हैं। ऊपर से बात किया तो बैटरी फीचर, उनके अंदर कुछ ट्वीक वगैरह यहाँ पे किए गए हैं। लेकिन एक बात बताऊं, मैंने अपने फोन के अंदर Android 14 के Developer Preview को डाल दिया और मेन चैनल पर बहुत ही जल्दी इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो आने वाले कि क्या नई चीजें हैं, ईस्टर एग कैसा होगा, ये सारी बातें हम उस वीडियो के अंदर क्लियर करेंगे। लेकिन अभी के समय बात करें तो अभी तो Developer Preview 1 है, फिर प्रीव्यू 2 आएगा, फिर बीटा इसके चलेंगे और उसके बाद अगस्त सितंबर तक गूगल पिक्सल phones तक ये चीज यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। लेकिन हाँ, ऑब्वियसली गूगल पिक्सल के बाद सैमसंग के phones इसके अपडेट लेंगे और बाकी सारे phones हैं। लेकिन अभी भी देखा तो सारे फीचर गूगल यहाँ पे बताए नहीं है, जो टाइम के टाइम बताती रहेगी यहाँ पे। और तब हम बात करेंगे एग्जैक्टली Android 14 में देखने को क्या मिलने वाला है। बाय the way, उस वीडियो को देखना चाहते हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो और मेरे मेन चैनल पर भी आप जा सकते हो। लेकिन इसके साथ ही बात किया तो मार्केट में काफी इंटरेस्टिंग लड़ाई चल रही है और वो है सर्च इंजन को लेके। देखो एक जमाने में पता है गूगल नंबर 1 था, फिर माइक्रोसॉफ्ट ने अपना बिंग सर्च निकाल दिया, लेकिन फिर भी बिंग सर्च को यूज करता नहीं था। लेकिन देखा तो माइक्रोसॉफ्ट ने अभी तक हार नहीं मानी और इतने सालों के बाद बिंग सर्च में एक बहुत बड़ी चीज को ऐड कर दिया और वो पता है क्या है, वो है चैट जीपीटी। देखो ओपन एआई ने चैट जीपीटी बनाई थी जिसके अंदर आप बहुत अच्छे तरीके से सारे जवाब पा सकते थे और एकदम चैटिंग वाला मैकेनिज्म था। ये ओपन एआई ने चैट जीपीटी को बनाया था। लेकिन ओपन एआई के अंदर सबसे बड़ा इन्वेस्टर माइक्रोसॉफ्ट, और माइक्रोसॉफ्ट उसकी टेक्नोलॉजीज को अपने अंदर ला रहा है। और सबसे बड़ी बात है कि उसने बिंग और माइक्रोसॉफ्ट एज के अंदर इस चीज को इंटीग्रेट किया, यानी कि उसकी फंक्शनलिटी अब आपको बिंग के अंदर देखने को मिलेगी। यानी कि सिंपल सी बात है कि आपको उसके पास कुछ भी लिखना, आपको सीधे आंसर देखने को मिल जाएगा। सिर्फ वेब रिजल्ट की बात नहीं हो रही, वेब रिजल्ट्स भी आएंगे, लेकिन आपको वेबसाइट के अंदर जाके ढूंढने की जरूरत नहीं है। आपको देखना है कि यहाँ पे केक कैसे बनाते हैं तो लिख दो how to make a cake, पूरी रेसिपी आपको सामने आ जाएगी। उसके अंदर भी आप कन्वर्ट कर सकते हो कि मेरे पास आइटम नहीं है, मेरे को एगलेस केक बनाना है, वो कैसे बनाए, वो नीचे लिखा हुआ आ जाएगा। सारी चीजें यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगी। तो यार ऐसी बहुत अच्छी चीज यहाँ पे उन्होंने इंप्लीमेंट करी है। हालांकि अभी अर्ली फेज के अंदर है, इसका अर्ली एक्सेस के लिए मैंने अप्लाई किया है और मेन चैनल पे एक अच्छे से वीडियो लाने वाला हूँ जिसके अंदर ये बताऊंगा कि Microsoft Bing versus Google search, क्योंकि गूगल ने भी हार नहीं मानी, गूगल ने भी अपना बार्ड यहाँ पे निकाला है जिसके बारे में बोला गया कि ये सिमिलर काम गूगल सर्च भी अच्छे तरीके से करेगा। लेकिन बात करें तो गूगल की एआई अभी उतनी ज्यादा पॉलिश नहीं है जितनी माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई ने मिलकर यहाँ पे क्रिएट कर दी है, और गूगल को शायद वो लेवल अचीव करने में काफी टाइम लगेगा। और लग रहा है कि गूगल पहली बार इस रेस के अंदर थोड़ा पीछे जा रहा है। तो क्या लगता है आप लोगों को, क्या लोग गूगल का साथ छोड़ के Microsoft Bing के पीछे भागेंगे? क्या होती है आगे की पूरी कहानी, ये बात आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं। इसके साथ ही मैं बात करने वाला हूँ OnePlus की। इस हफ्ते OnePlus का इवेंट था और OnePlus ने 11 सीरीज अच्छे तरीके से लॉन्च करी। 11 की प्राइसिंग थोड़ी सी ज्यादा लगी उम्मीद से। देखो मेरे को पहले से लग रहा था कि 11 शायद पचपन हजार के नीचे होगा, लेकिन वो पचपन हजार के नीचे नहीं जा पाया। दो मॉडल उन्होंने निकाले, लेकिन हाँ इलेवन आर की जो प्राइसिंग है वो मुझे पसंद आई, जो चालीस हजार रुपए के हिसाब से तो काफी सही डील बना देता है एट प्लस जेन वन वाले प्रोसेसर को, बढ़िया बात है। लेकिन बात किया तो OnePlus ने यहाँ पे सिर्फ यही चीजें लॉन्च नहीं करी, इसके साथ पैड, ईयरफोन्स लॉन्च करे, नया टीवी तक निकाल दिया, एक वाईफाई राउटर निकाल दिया, एक कीबोर्ड निकाल दिया, सारी चीजें। हालांकि वाईफाई राउटर, पैड, कीबोर्ड इनकी कीमत अभी तक नहीं बताई उन्होंने, वो शायद अप्रैल और आने वाले समय बताएंगे। लेकिन एक इंटरेस्टिंग बात पता चली OnePlus के बारे में, वो है कि जो OnePlus 11 है वो अपना कॉन्सेप्ट फोन लेकर जाने वाली MWC में, जो बार्सिलोना में होता है फरवरी एंड। इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात है कि जो OnePlus है वो इस साल अपना फोल्डेबल भी ला सकती है इंडिया में, और we flip नाम से उसको इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, we flip, we fold. और सुना है शायद पहले फ्लिप लाएंगे फिर फोल्ड लाए, कुछ भी हो सकता है। लेकिन हाँ, जो ओप्पो ने अपने फोल्डेबल phones निकाले थे ना, उसी के कॉन्सेप्ट पे बनाया जाएगा, उसी का प्लेटफॉर्म यूज किया जाएगा, वही टेक्नोलॉजी इसको यूज करने वाली है। बस इसके अंदर अपना वो ऑक्सीजन ओएस रखेंगे और उसके बाद इस चीज़ को मार्केट के अंदर लेकर आएंगे। लेकिन देख के काफ़ी अच्छा लगा कि OnePlus इस रास्ते पे भी उतर रही है और कुछ इनोवेशन वाले कैटेगरी के अंदर भी जा रही है। देखने वाली बात है कि लोग अगर फोल्डेबल और फ्लिप आते हैं तो OnePlus का लोग लेना पसंद करते कि नहीं करते, ये एक देखने वाली बात होगी इधर। लेकिन लगता है कि OnePlus के फोल्डेबल के लिए शायद हमें अभी कुछ महीनों का इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि क्वार्टर थ्री में काफी इंटरेस्टिंग phones आने वाले। क्या मैंने आपको बताया कि क्यू थ्री के अंदर आपको नथिंग फोन टू भी देखने को मिलेगा, जो कि देखा तो मार्केट में अपनी काफी अलग हाइप भी बनाने वाला है। देखते हैं उस फोन के अंदर आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलता है। बाय the way video आप लोग को अगर पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.